अब हम देखेंगे कि इसमें क्या-क्या डिफेक्ट उत्पन्न होते हैं और उनका निवारण भी देखेंगे। जैसे कि पहला डिफेक्ट है जिसे हम जानते हैं निकट दृष्टि दोष के नाम से, इसे हम इंग्लिश में कहते हैं मायोपिया या फिर शॉर्ट साइटेडनेस। इस प्रकार के दोष में हमको दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती, पास का तो सारा क्लियर रहता है लेकिन दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती। इस प्रकार का डिफेक्ट इसलिए उत्पन्न होता है क्योंकि यहाँ पर जो लेंस की फोकस है वो रेटिना पर नहीं बनता बल्कि उससे सामने बनता है। इसके दो कारण हो सकते हैं, मतलब लेंस और रेटिना की दूरी बढ़ जाती है या फिर हम कह सकते हैं कि लेंस मोटा हो जाता है जिसके कारण उसकी फोकस दूरी कम हो जाती है। उस कंडीशन में फोकस रेटिना के सामने आ गया तो जो प्रतिबिंब बनेगा वो रेटिना के सामने बनेगा, यानी कि जो दूर से आ रही वस्तु की किरणें हैं वो रेटिना के सामने ही मिल जाएंगी, जिससे कि रेटिना में प्रतिबिंब का निर्माण नहीं होगा, इसलिए वो वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो हमको स्पष्ट दिखाई नहीं देगा। इस प्रकार के डिफेक्ट को दूर करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं अवतल लेंस का। हम जानते हैं जब अवतल लेंस का इस्तेमाल किया जाता है तो ये अवतल लेंस किरणों को इस प्रकार आंखों के अंदर घुसाता है या प्रवेश करवाता है कि जिससे उसका प्रतिबिंब कहाँ पर बने, रेटिना में बने। यहाँ पर जिस अवतल लेंस का इस्तेमाल किया जाता है उस अवतल लेंस की फोकस दूरी इस नेत्र के दूर बिंदु की दूरी के बराबर होनी चाहिए। इस नेत्र के अंदर में जो लेंस मौजूद है उसके आधार पर इसकी एक निश्चित दूर बिंदु होगी, यानी दूर बिंदु की जो दूरी होगी वो इस अवतल लेंस के फोकस दूरी के बराबर होना चाहिए, यानी हम बोल सकते हैं एफ बराबर माइनस डी होगा। इसलिए तो हम किसी व्यक्ति से जब पूछते हैं कि आपको दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती तो आपको कितने पावर का चश्मा लगा है, तो वो हमेशा एक नंबर बताता है जो कि माइनस में रहता है, इसलिए क्योंकि उसे लगा होता है अवतल लेंस और अवतल लेंस की फोकस दूरी हम ऋणात्मक लेते हैं, इसलिए वो अपने चश्मे का नंबर हमेशा माइनस साइन के साथ बताता है। इसी प्रकार आंखों में दूसरे प्रकार का भी डिफेक्ट उत्पन्न होता है जिसमें कि पास की वस्तु दिखाई नहीं देती, दूर का क्लियर होता है और पास की वस्तु जब दिखाई नहीं देती तो इस डिफेक्ट को हम कहते हैं दीर्घ दृष्टि दोष, यानी कि लॉन्ग साइटेडनेस, जिसे हम हाइपरमाइट्रोपिया के नाम से भी जानते हैं। इस हाइपरमाइट्रोपिया के भी दो कारण हो सकते हैं। यहाँ पर लेंस और रेटिना के बीच की दूरी घट जाती है या फिर हम यूँ कह सकते हैं कि लेंस पतला हो जाता है। यदि लेंस पतला हो जाए या फिर लेंस और रेटिना के बीच की दूरी कम हो जाए तो इसकी फोकस कहाँ पर होगा, ये रेटिना के पीछे हो जाएगा, यानी कि जिस प्रतिबिंब का निर्माण होगा वो रेटिना के पीछे बनेगा और रेटिना के पीछे भी यदि प्रतिबिंब का निर्माण होगा तो वो स्पष्ट दिखाई नहीं देगा।
और इस प्रकार के दृष्टि दोष को दूर करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं उत्तल लेंस का। जो उत्तल लेंस इस्तेमाल किया जाता है उसकी फोकस दूरी F बराबर होनी चाहिए D D upon D minus D. जहाँ पे जो स्मॉल लेटर डी हम लोग लिख रहे हैं वो दोष युक्त नेत्र की स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है। मतलब जब आंख में दोष आ जाए उसकी जो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होगी उसको हम स्मॉल लेटर डी से दर्शा रहे हैं, और जो कैपिटल लेटर डी है वो स्वस्थ नेत्र की स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है। तो इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करके हम एक ऐसे अवतल लेंस का निर्माण करेंगे जिसकी फोकस दूरी आपको इस फॉर्मूले के अनुसार मिलेगी और उससे फिर आँख के डिफेक्ट को कंट्रोल किया जाएगा। आप देखे होंगे कि जब आपके आंखों में कुछ डिफेक्ट आता है या दूर की वस्तु या पास की वस्तु दिखाई नहीं देती, और जब हम ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट के पास जाते हैं, आई स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं, तो आपको रखी हुई दूर में एक पर्दे पर कुछ अक्षर लिखे होते हैं, कुछ चित्र बने होते हैं, उनको पढ़ाते हैं और उसमें अलग-अलग आकार के अक्षर होते हैं, बड़े फिर छोटे फिर छोटे, और आपसे रीड करवाया जाता है कि आप कितनी दूरी तक अक्षरों को स्पष्ट देख पा रहे हैं, कितने छोटे अक्षरों को स्पष्ट देख पा रहे हैं, और उसके आधार पर डॉक्टर्स कैलकुलेट करके लेंस आपकी आंखों में फिट कर करके देखते हैं और उसके आधार पर वो फिर आपको चश्मा देते हैं और आप फिर उस चश्मे की सहायता से अपने दृष्टि दोष को दूर कर पाते हैं। इसी प्रकार एक और डिफेक्ट आंखों में उत्पन्न होता है जो कि समय के साथ साथ, एज के साथ साथ हमारी आंखों में आता है। इसमें ना तो दूर की वस्तु ठीक से नज़र आती है, ना ही पास की वस्तु ठीक से नज़र आती है, और कारण वही है, सिलियरी मसल्स कमज़ोर हो जाते हैं, ठीक से एडजस्टमेंट नहीं हो पाता है, जिसके कारण ना तो दूर की वस्तु नज़र आती है ना ही पास की वस्तु नज़र आती है। ऐसे दोष को हम कहते हैं ज़रा दृष्टि दोष, यानी कि प्रेसबायोपिया। और ऐसे व्यक्ति को इस दोष का निवारण करने के लिए दोनों ही प्रकार के चश्मे लगाने होते हैं। या तो वो व्यक्ति दो चश्मे रखे रहता है, दूर का देखने के लिए एक अलग चश्मा और पास का देखने के लिए एक अलग चश्मा, या फिर ऐसे दोष को दूर करने के लिए एक ही चश्मे में दो पार्ट कर दिए जाते हैं और दोनों लेंस अलग-अलग पार्ट में लगा दिए जाते हैं। ऊपर वाले पार्ट में लगा दिया जाएगा अवतल लेंस, जिससे कि दूर की चीज़ें स्पष्ट नज़र आए, और जो नीचे वाला पोर्शन रहता है वहाँ लगा दिया जाता है उत्तल लेंस, ताकि पास की चीज़ों को अच्छे से देखा जा सके। क्योंकि जब हम दूर की चीज़ों को देखते हैं तो हम आंख उठा कर देखते हैं, इसलिए ऊपर के हिस्से में अवतल लेंस लगाएंगे। जब हम पास की चीज़ों को देखते हैं, जनरली हम पढ़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो जब हम पढ़ते हैं तो हमारी किताबें नीचे रहती है और हमारी आंख झुकी हुई रहती है, तो नीचे वाले हिस्से में लगा दिया जाता है उत्तल लेंस। इस प्रकार दोनों लेंस को एक ही चश्मे में भी लगाकर इस प्रेसबायोपिया दृष्टि दोष को दूर किया जाता है। इसी प्रकार एक और दृष्टि दोष भी होता है जिसमें कि हॉरिजॉन्टल लाइंस और वर्टिकल लाइंस ये दोनों समझ में नहीं आते। जिनको इस प्रकार के दृष्टि दोष होते हैं वो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल रेखा में अंतर नहीं कर पाते हैं, इसलिए वो ठीक से पढ़ भी नहीं पाते हैं। जैसे कि एच लिखा होगा तो एच में दो वर्टिकल लाइन है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन में अंतर ही नहीं कर पाएगा, तो इसको एच शब्द अच्छे से नहीं दिखाई देगा। कभी एच को ए पढ़ेगा, कभी एच को वो एम पढ़ेगा, और इस प्रकार उसकी आंखों में जो दोष उत्पन्न होता है उसको हम अबिंदुकता या एस्टिग्मेटिज्म के नाम से जानते हैं। और इस प्रकार के दोष को दूर करने के लिए हम स्फेरिकल लेंस का इस्तेमाल नहीं करते हैं, बल्कि इस्तेमाल करते हैं सिलेंड्रिकल लेंस का, यानी कि बेलनाकार लेंस का। और जो सिलेंड्रिकल लेंस होते हैं इसे हम टॉरिक लेंस के नाम से भी जानते हैं। तो जिन्हें सिलेंड्रिकल लेंस लगा है इसका मतलब कंफर्म है कि वह व्यक्ति हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन में अंतर नहीं कर पा रहा है। बच्चों, आपने पहाड़ पे लगे हुए टावर को देखा है? ये टावर कितना बड़ा दिखाई देता है? पहाड़ में टावर बिल्कुल छोटा सा नज़र आता है, जो हम देखने की कोशिश करते हैं बहुत मुश्किल से वो हमको दिखाई देता है। लेकिन जब इसी टावर के पास हम पहुँचे तो वो इतना बड़ा होगा कि उसको हमको सिर उठाकर आंखों को ऊपर करके देखने की कोशिश करेंगे तो भी पूरा टावर एक बार में नहीं दिखेगा। इसका मतलब वही टावर छोटा सा दिख रहा था और वही टावर बड़ा सा दिख रहा था। ये टावर के बड़े और छोटे दिखने का क्या कारण है? बचपन में भी आपके दिमाग में ऐसे क्वेश्चंस आते थे जिसका आंसर हम लोगों को साइंस में मिल जाता था। जैसे कि जो तारे हैं वो बहुत बड़े हैं लेकिन फिर भी छोटे नज़र आते हैं, और चंद्रमा छोटा है लेकिन भी तारों से बड़ा नज़र आता है। तो उसका हम क्या आंसर देते थे? कोई वस्तु छोटी या बड़ी इसलिए नज़र आ रही है क्योंकि उसकी दूरी ज़्यादा या कम है। यदि वस्तु काफ़ी दूर होगा तो वो हमको छोटा नज़र आता है और पास होगा तो वो हमको बड़ा नज़र आता है। जैसे कि टावर की बात कर रहे थे, पहाड़ में देख रहे थे, दूर से देख रहे थे तो वो टावर हमको छोटा सा नज़र आ रहा था। जब उसी को पास से देखें तो इतना बड़ा नज़र आ रहा था कि सिर उठा के देखने पर, आंख उठा के देखने पर भी वो पूरा का पूरा हमको नज़र नहीं आया। तो किसी वस्तु का आकार वो डिपेंड करता है दूरी पर, ये हम कहते थे। लेकिन दूरी के कारण ऐसा क्या हो जाता है कि वस्तु बड़ी या छोटी नज़र आती है? एक्चुअली कोई भी वस्तु हमको दिखाई दे रही है, इसका मतलब वो हमारी आंखों में प्रतिबिंब का निर्माण कर रही है। वस्तु से आने वाली किरणें जो हमारी आंखों के अंदर कोण बनाती है, उस कोण को हम कहते हैं दर्शन कोण, क्योंकि उसी के कारण ही वो वस्तु हमको नजर आ रही है। इसका मतलब यह कोण जो किसी वस्तु के द्वारा आंख के अंदर में बन, बनाया जा रहा है, वो कोण कहलाता है दर्शन कोण।
और इसी दर्शन कोण के कारण ही वस्तु बड़ी या छोटी नजर आती है। यदि किसी वस्तु का दर्शन कोण अधिक है तो वस्तु बड़ी नजर आएगी, किसी वस्तु का दर्शन कोण कम है तो वस्तु छोटी नजर आएगी। तो जब हम दूर करते हैं किसी वस्तु को तो उसका दर्शन कोण कम हो जाता है और वही वस्तु जब पास आती है तो उसका दर्शन कोण बढ़ जाता है, इसलिए वो वस्तु कैसी नजर आती है? बड़ी नजर आती है।
एक खगोलीय घटना है जिसमें चंद्रमा अपने कक्ष में घूमता हुआ पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य आ जाता है। पृथ्वी के उन भागों से सूर्य दिखाई नहीं देता जहां पर चंद्रमा की छाया पड़ती है। पृथ्वी के सभी भागों से ये ग्रहण दिखाई नहीं देते। पृथ्वी के उन भागों में सूर्य बिल्कुल नहीं दिखाई देता जो चंद्रमा की पूर्ण छाया में होते हैं, वहाँ पूर्ण सूर्य ग्रहण होता है। इस समय आकाश में एक अद्भुत दृश्य दिखाई देता है। कल्पना करें, आप पृथ्वी से बहुत ऊपर ब्रह्मांड के किसी हिस्से से सूर्य ग्रहण देख रहे हैं। आपको पृथ्वी का एक हिस्सा और चंद्रमा की सतह बहुत करीब से दिखाई पड़ रही है। आप देख रहे हैं सूर्य पूरी तरह चंद्रमा से ढका हुआ है। इस परिस्थिति को कोरोना कहते हैं। अब हमें डायमंड रिंग जैसा सुंदर दृश्य दिखाई दे रहा है। साथ ही धीरे-धीरे आपको सूर्य के विभिन्न कलाएं दिखाई दे रही हैं। अब इसी घटना को आप धरती पर से देख रहे हैं। यह बात ध्यान में रखें कि सूर्य ग्रहण को कभी भी नंगी आंखों से नहीं देखा जाना चाहिए।
आपने देखा होगा कि सूर्य ग्रहण के समय पूरा अंधेरा हो जाता है। सूर्य ग्रहण का कारण क्या है? पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाता है चंद्रमा, और हम यूं कहते हैं कि चंद्रमा पूरा सूरज को ढाक देता है, जिसके कारण सूर्य से आने वाली किरणें पृथ्वी पर पहुंच नहीं पाती और अंधकार हो जाता है और हम कहते हैं कि वहाँ पे सूर्य ग्रहण हो रहा है। अब जानते हैं कि सूर्य चंद्रमा से कितना बड़ा है? सूर्य चंद्रमा से 250 गुना बड़ा है। मतलब छोटा सा चंद्रमा इतने बड़े सूरज को कैसे ढाक लेगा?
यदि इस बात को हम गौर करें तो जब चंद्रमा सूरज के सामने आना चाहिए तो चंद्रमा तो छोटा है, तो सूरज से आने वाली किरणें वो तो चंद्रमा को पार करके पहुँच जानी चाहिए। और कभी-कभी होता भी है, आप पूर्ण सूर्य ग्रहण की बात करें उसी कंडीशन में चंद्रमा सूर्य को ढकता है। कभी-कभी हाफ सूर्य ग्रहण होता है, रिंग लाइक स्ट्रक्चर में होता है, तो हम देखते हैं किसी एक पोर्शन से आ, सूरज की किरणें पृथ्वी तक पहुंचती भी हैं और इसीलिए सूर्य ग्रहण को अलग-अलग नाम भी दिया जाता है। तो जब पूर्ण सूर्य ग्रहण होता है उस समय में जो चंद्रमा के द्वारा दर्शन कोण हमारी आंखों में बन रहा है और सूरज के द्वारा दर्शन कोण हमारी आंखों में बन रहा है, ये दोनों बिल्कुल बराबर हो जाते हैं। और जब दोनों दर्शन कोण बराबर हो जाएंगे, इसका मतलब दोनों वस्तुओं के आकार भी हमको सेम नज़र आएंगे। और दोनों वस्तुओं का आकार सेम होगा तो एक वस्तु यानी कि सूरज को चंद्रमा आसानी से ढाक लेगी और वो बन जाएगा पूर्ण सूर्य ग्रहण। लेकिन जब थोड़ा सा दर्शन कोण अलग-अलग हो जाता है दोनों वस्तुओं का, यानी कि चंद्रमा और सूर्य का, उस समय सूर्य से निकलते हुए कुछ प्रकाश चंद्रमा के साइड से होते हुए हमारी आंखों में पहुंच जाता है और अलग-अलग प्रकार का सूर्य ग्रहण हमको देखने को मिलता है। जब वस्तु दूर हो तो उसका दर्शन कोण कम होता है और वस्तु पास आते जाती है तो उसका दर्शन कोण बढ़ते जाता है। यानी कि जब वस्तु दूर होती है तो वो छोटी दिखाई देती है और पास आते जाती है तो उसका आकार बढ़ते जाता है। जब वस्तु स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर होता है वहाँ पर इसका आकार सबसे बड़ा होता है और वस्तु स्पष्ट दिखाई देता है। उसके बाद यदि वस्तु को आगे लाया जाए तो दर्शन कोण तो बढ़ जाएगा, लेकिन उसके बाद भी वस्तु हमको स्पष्ट नहीं दिखाई देगी क्योंकि वो स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी से कम हो जाएगा। यानी कि हम यूँ कह सकते हैं कि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर वस्तु का आकार सबसे बड़ा होता है और स्पष्ट होता है।